हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल AL-FATAH CLASSES में। मैं हूं Arsalan Amin और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक धमाकेदार टॉपिक, square roots और वर्गमूल। जनरली बच्चों को इसमें कन्फ्यूज़न होता है, तो आज का वीडियो पूरा देखें। आज का वीडियो देखने के बाद आप किसी भी नंबर का square root within a minute यानी एक मिनट के अंदर आप निकाल लेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चंस देखें, इन सब क्वेश्चंस को आप एक मिनट के अंदर में सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए कैसे होता है ये। सबसे पहले मैं आपको तीन मेथड से बना बताऊंगा कि कैसे square root निकाला जाता है। METHOD-1 में आपका factorisation होगा, METHOD-2 में आपका Division मेथड होगा और METHOD-3 shortcut trick है। ये दोनों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से है और ये आपके कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले देखते हैं हम METHOD-1। METHOD-1, सपोज़ कि आपको क्वेश्चन मिल जाता है कि आपको रूट निकालना है 64 का। METHOD-1 क्या कहता है, factorisation मेथड है ये। आपको सिंपली 64 लिख लेना है और इसको फैक्टर करते जाना है। सबसे पहले आप 2 से लगा लें तो ये 32 टाइम्स में जाएगा, फिर ये 16 टाइम्स में जाएगा, फिर ये 8 टाइम्स में जाएगा, फिर ये 4 टाइम्स में जाएगा, ये 2 टाइम्स में जाएगा और ये 1 टाइम्स में जाएगा। अब आपको क्या करना है कि इसको दो दो का पेयरिंग कर लेना है। जैसे यहाँ 2 है, यहाँ 2 है, इसका एक पेयर बना, इसका एक पेयर बना, इसका एक पेयर बना। तो अब जब आप रूट सिक्सटी फोर लिखेंगे तो इन दो पेयर के बदले ये जो पेयर में है ना, ये एक बाहर में आएगा, फिर इनके बदले एक बार दो बाहर में आएगा और इनके बदले एक बार दो बाहर में आएगा। तो ये टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो रूट सिक्सटी फोर का आंसर क्या आएगा आपका, 8। देखते हैं दूसरा क्वेश्चन METHOD-1 में। सपोज़ कि मैंने क्वेश्चन ले लिया अंडर रूट वन नाइन्टी सिक्स, इसका आंसर मेरे को चाहिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 196 का हम फैक्टर निकालेंगे, ठीक है। तो मैंने लिखा 196, 2 से ये गया टू नाइन ज़ा एटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर 2 से गया 49 टाइम्स में, फिर ये 7 से जाएगा 7 टाइम्स में और ये 7 से जाएगा 1 टाइम में। तो इसका पेयर कर लें। देखिए 2 दो बार आया है, 7 भी 2 बार आया है। तो जब आप 196 का रूट लिखेंगे तो इन दो के बदले एक बार दो बाहर आएगा, इन दो सात के बदले एक बार सात बाहर आएगा, यानी root under root one hundred ninety six का आंसर क्या आएगा, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। आइए देखते हैं इसका तीसरा एग्जाम्पल। तीसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलिए 625 का अंडर रूट, इसका आंसर निकालना है मेरे को, factorisation मेथड से ही निकालना है, METHOD-1 से। तो हम क्या करेंगे, इसका फैक्टर करेंगे, तो ये जाएगा 5 टाइम्स में, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। फिर मैंने इसको 5 से लगाया, फाइव टू ज़ा टेन एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव से फाइव टाइम्स में ट्वेंटी फाइव, फाइव से 1 टाइम में 5। अब देखिए इसका पेयर देखिए, फ-, 5 का 2 पेयर लग रहा है, तो हम लिख सकते हैं रूट सिक्स ट्वेंटी फाइव का फाइव इंटू फाइव।
ठीक है, इसके बदले एक बार ये पाँच बार, इसके बदले एक बार ये पाँच बार, तो हम लिख सकते हैं सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का रूट बराबर ट्वेंटी फाइव। इसका कुछ डीमेरिट भी है। इसका डीमेरिट ये है कि कभी-कभी आपको एक नंबर ऐसा मिल जाएगा जो आप डिसाइड ही नहीं कर पाओगे कि वो किस टेबल से कट रहा है। तो चलिए देखते हैं। जैसे मैंने क्वेश्चन ले लिया eight thousand six hundred forty nine, ठीक है, इसका मैंने निकालना स्टार्ट किया फैक्टर। पहले इसको थ्री से लगा के चेक करते हैं, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन। फिर इसको थ्री से लगा के देखते हैं, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री वन ज़ा थ्री। अब देखिए, अब तो ये ना तो थ्री से जा जा रहा है, ना तो ये टू से डिवाइड हो रहा है, ना ही किसी फाइव से डिवाइड हो रहा है। तो ये थोड़ा चेक करना मुश्किल हो जाता है कि आप Factorization मेथड से हर नंबर का रूट निकाल लें, ऐसा थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो इसके रेस्क्यू के लिए हम मेथड टू का यूज़ करते हैं। मेथड टू क्या है? मेथड टू Division का टेक्निक है। आप Division की सहायता से आप square root निकालते हैं। तो आइए देखते हैं Division वाला ट्रिक क्या कहता है। Division में सबसे पहले आपको इसको इस तरीके से लिखना पड़ता है और ऐसा एक फॉर्मेट बनाना पड़ता है। फिर आप क्या करते हैं, आप राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की ओर दो दो का पेयरिंग करते हैं। सबसे पहले देखिए ये नाइन फोर दो का पेयरिंग है, इसके ऊपर एक बार दे दें। फिर उसके बाद सिक्स और एट दिख रहा है, इसके ऊपर एक बार दे दें, ठीक है ना, दो बार आपका पड़ गया। अब आपको करना ये है कि आपको 86 या उससे कम पर पहुंचना है, लेकिन कैसे पहुंचना है, स्क्वायर के टेबल से पहुंचना है। तो देखिए मैंने स्क्वायर का टेबल आपके हेल्प के लिए पहले से लिख के यहाँ रख लिया है। यहाँ देखें, सबसे पहले 86 आ रहा है। 86 किसके स्क्वायर के पहले मिलेगा? यहाँ देखिए 9 का स्क्वायर 81 है, 10 का स्क्वायर 100 है। 86 से छोटा है ये, मतलब हम 9 ले सकते हैं। तो आप यहाँ लिखेंगे 9। 9 को जब आप 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 81। फिर आप क्या करेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। 6 में से 1 गया, बचा 5, 8 में से 8 गया, कुछ नहीं, क्रॉस। अब आप आगे वाला जो नंबर है उसको नीचे उतार लेंगे। ये 49 नीचे आ गया। जब ये नीचे आ गया, अब आपको यहाँ चाहिए एक नंबर जिससे आप इसको डिवाइड कर सकें। तो आपको करना ये होता है, यहाँ जो भी नंबर होता है ना, जो भी नंबर उसका जो इकाई नंबर पे होता है उसको इसके साथ ऐड करना पड़ता है। जैसे सपोज़ यहाँ होता 49, यदि यहाँ 49 होता तो हम 49 के साथ 9 को ऐड करते, तो जो आंसर मिलता उसको हम यहाँ लिखते। लेकिन चूंकि यहाँ सिर्फ 9 है, ये खुद ही इकाई डिजिट है, इसलिए हम 9 को 9 के साथ ऐड करेंगे और 18 को हम थोड़ा लेफ्ट हैंड साइड में सरका के लिखेंगे। यहाँ पे एक जगह खाली छोड़ेंगे, यहाँ पे एक ब्लॉक हम खाली छोड़ेंगे। यहाँ पर एक डिजिट ऐसा आने वाला है कि जो डिजिट यहाँ आएगा वो ही डिजिट बिल्कुल यहाँ भी डालेंगे। जैसे अगर मैं लिखता हूँ यहाँ 1, ठीक है, तो ये हो जाएगा 181, तो यहाँ भी लिखना पड़ेगा 1। 181 को मेरे को 1 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और 549 या उससे कम तक पहुंचना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ टू तो ये हो जाएगा 182, तो उसको मेरे को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी 182 को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ नाइन तो ये हो जाएगा 189, तो यहाँ भी मेरे को नाइन डालना पड़ेगा, तो 189 को नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और चेक करना पड़ेगा कि नंबर जो है वो 549 से के बराबर या उससे कम आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, छोटे से ट्रिक के हेल्प से हम पता कर सकते हैं कि नाइन के बराबर नंबर आ सकता है कि नहीं। देखिए, देखिए यहाँ अगर टू डालते हैं, यहाँ टू डालते हैं तो सबसे पहले 182 हो जाएगा। ये 182 को आप टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका यूनिट डिजिट मिलेगा फोर। ये तो नाइन के बराबर मिल नहीं रहा है, इसलिए ये नहीं लेंगे, हम छोड़ देंगे। लेकिन अगर हम यहाँ लिखते हैं थ्री और यहाँ भी डालते हैं थ्री तो ये हो जाएगा 183 और ये हो जाएगा थ्री। तो अगर हम 183 को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, 183 को थ्री, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन मिलेगा और इसका भी यूनिट डिजिट नाइन है, तो मतलब ये हम यहाँ सही जगह पहुँच सकते हैं। तो चलिए ट्राई करते हैं। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर के फोर, हाथ में रहा टू, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री और टू फाइव। देखिए फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन आ गया। तो डेफिनेटली यहाँ हम लिखेंगे थ्री और यहाँ भी क्या लिखेंगे थ्री, तो ये मेरा क्या आ जाएगा फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन, तो ये हो जाएगा कैंसिल आउट। अब देखिए जैसे ये यहाँ वन हंड्रेड एट्टी थ्री आ गया, लास्ट इसका यूनिट डिजिट क्या दिख रहा है थ्री, तो इस 183 के साथ मेरे को क्या ऐड करना पड़ेगा, थ्री ऐड करना पड़ेगा। तो 183 में जब थ्री ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा 186, ठीक है। अगर इसके आगे भी कोई नंबर होता तो हम यहाँ एक खाली जगह छोड़ते और यहाँ उसी नंबर को डालते जो नंबर को हम यहाँ फीड करने वाले हैं, ठीक है ना। अब देखिए मेरा आंसर आ चुका है, हम लिख सकते हैं eight thousand six hundred forty nine का रूट क्या होगा 93। इसको चेक करने का एक और टेक्निक है कि अगर यहाँ 93 आ रहा है तो जस्ट इसका डबल यहाँ आता है ऐड करने के बाद। देखिए 93 का जस्ट डबल होता है 186। यहाँ हम टेबल डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि ये किस टेबल से डिवाइड होगा, इसलिए इसके रेस्क्यू में यानी Factorization मेथड के रेस्क्यू में उससे बेहतर टेक्निक जो है वो क्या है, Division technique. Division technique से हम किसी भी नंबर का square root निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आइए एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है three thousand one hundred and thirty six, इसका रूट मेरे को निकालना है तीन हज़ार एक सौ छत्तीस। तो हम मेथड टू से भी कर रहे हैं, तो चलिए इसी को प्रोसीड करते हैं। सबसे पहले आपको पेयरिंग कर लेना है, मैंने इसका पेयरिंग कर लिया। अब आपको देखना है स्क्वायर के टेबल में कि थर्टी वन या उससे कम कहाँ पे मिल रहा है। तो देखिए सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स तक तो जाना है नहीं, थर्टी वन या उससे कम पे जाना है, तो मतलब मेरे को फाइव का स्क्वायर लेना पड़ेगा। मैंने यहाँ लिख दिया फाइव, यहाँ लिख दिया फाइव, फाइव का स्क्वायर आ गया ट्वेंटी फाइव। मैंने इसको घटा दिया, तो अब हम आगे थर्टी वन में से ट्वेंटी फाइव को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ मिलेगा सिक्स। फिर हम आगे वाले पेयर को नीचे की ओर उतार देंगे, ये उतर गया। अब फाइव में फाइव को ऐड करेंगे और फाइव प्लस फाइव क्या हो जाएगा, टेन। इसको थोड़ा लेफ्ट हैंड साइड में सरका के लिखेंगे। अब यहाँ एक खाली जगह रहेगा, जो डिजिट यहाँ पे आने वाला है वही डिजिट यहाँ आने वाला है, और हम इस तरह डिसाइड करेंगे कि वो छः सौ छत्तीस या उससे कम आ सके। तो देखिए इसका लास्ट डिजिट सिक्स है। जब हम टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट में फोर आएगा, तो ये लेने से फ़ायदा है नहीं। थ्री को थ्री से करेंगे लास्ट में नाइन आएगा, ये भी लेने से फ़ायदा नहीं है। लेकिन जब हम फोर को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो लास्ट में क्या आता है, सिक्स। और जब हम सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो लास्ट में आता है सिक्स। यानी यहाँ पे पॉसिबिलिटी दो बन रहा है, या तो यहाँ पे चार डाल दें तो ये बन जाएगा एक सौ चार। एक सौ चार को जब हम चार से गुना करेंगे तो लास्ट में सिक्स आने का चांस है। तो चलिए चेक करते हैं। हम लिखते हैं एक सौ चार को चार से मल्टीप्लाई करते हैं, चार चौके सोलह के छः, हाथ मेरा एक, चार जीरो चार जीरो और एक का एक हो गया, चार एकम चार, चार सौ सोलह। बहुत पीछे है। तो चलिए नया फिर से ट्राई करते हैं। अब हम एक सौ छः लेके ट्राई करते हैं। एक सौ छः को छः से गुना कर रहे हैं, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स के सिक्स हाथ में रहा तीन, सिक्स जीरो ज़ा जीरो, जीरो और थ्री थ्री, सिक्स वन ज़ा सिक्स। देखिए सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स आ गया। तो अब हम डेफिनेटली यहाँ पे सिक्स लिखेंगे और यहाँ भी क्या लिखेंगे, सिक्स। तो ये आ जाएगा आपका छः सौ छत्तीस। जब आप इसको काटेंगे तो ये फुल्ली कट जाएगा। और एक सौ छः इसका लास्ट अंक कौन सा है, सिक्स है, तो इसमें क्या ऐड होने वाला है, सिक्स। सिक्स और सिक्स ये हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेल्व। तो हम लिख सकते हैं root under root three thousand one hundred thirty six का आंसर क्या आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। और ये देखिए इसका जस्ट ये डबल भी है, फिफ्टी सिक्स का डबल होता है वन हंड्रेड ट्वेल्व। आइए एक दो क्वेश्चन और देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है three nine six nine, three thousand nine hundred and sixty nine. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले पेयरिंग कर लेना है इसको। थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन क्या आ रहा है, सिक्स के स्क्वायर से आ सकता है, तो मैंने यहाँ सिक्स ले लिया, यहाँ भी सिक्स ले लिया, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। इसको आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, नौ में से छः गया, क्या बचा, तीन। आगे वाला नंबर नीचे की ओर आ जाएगा, आ गया। सिक्स में सिक्स ऐड होके क्या यहाँ आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। अब जो डिजिट यहाँ डालना है वही डिजिट कहाँ डालना है, यहाँ भी डालना है। तो देखिए लास्ट डिजिट नाइन है, इसी से गेस कीजिए, थ्री को थ्री से करते हैं तो लास्ट में क्या आता है, नाइन आता है। तो चलिए हम चेक करते हैं वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई देख के देखते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, बिल्कुल थ्री सिक्सटी नाइन आ रहा है। तो हम डेफिनेटली यहाँ पे थ्री पुट करेंगे और यहाँ भी क्या पुट करेंगे, थ्री। तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन और जब आप इसको काटेंगे ये ख़त्म हो गया। अब इसमें तीन को ऐड कर दीजिए तो यहाँ क्या आ जाएगा, एक सौ छब्बीस। तो अब देखिए उनचालीस उनहत्तर का रूट क्या हो जाएगा, तिरसठ। तो हम लिख देंगे under root three nine six nine is equal to answer हो जाएगा सिक्सटी थ्री। और ये देखिए सिक्सटी थ्री का जस्ट डबल भी है वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, तो ये इधर से भी सेटिस्फाई कर रहा है, इधर से भी आप मिला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना हम लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने ले लिया one thousand five hundred fifteen thousand eight hundred and seventy six, ये मैंने ले लिया क्वेश्चन। सबसे पहले आप लेफ्ट राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की ओर पेयरिंग करेंगे, इधर से इधर पेयरिंग नहीं कर सकते हैं, इधर से इधर आपको पेयरिंग करना होगा। तो चलिए पहले सेवेंटी सिक्स हुआ, फिफ्टी एट हुआ और वन अकेला रह गया तो ये पेयर में आ गया वन।
चलिए वन लाना है, सबसे पहले आपको वन लाना है स्क्वायर के टेबल से। तो देखिए वन का स्क्वायर वन होता है तो डेफिनेटली यहाँ वन ले लें, यहाँ वन ले लें, वन वन ज़ा क्या आएगा वन, ये कट गया। अब क्या उतरेगा आगे, फिफ्टी एट उतरेगा। वन में वन को ऐड कीजिए टू, टू को लेफ्ट हैंड साइड में थोड़ा सरका के लिख दें, यहाँ पे एक खाली जगह छोड़ें, जो यहाँ नंबर आने वाला है वही अंक यहाँ भी आने वाला है, ठीक है। तो अब देखिए अगर मैं यहाँ पे वन डालता हूँ तो ये ट्वेंटी वन हो जाएगा, वन से मल्टी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इक्कीस एकम इक्कीस, बहुत पीछे हैं। चलिए कुछ बड़ा नंबर ट्राई करते हैं। यहाँ पे अगर दो डाल दिया तो बाईस हो जाएगा, ये बाईस को दो से गुना करना पड़ेगा तो बाईस दूनी चौवालीस, थोड़ा करीब पहुँचे हैं। चलिए यहाँ पे तीन डाल के देखते हैं, तो ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री को जब आप थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी नाइन, आगे पहुँच गए तो ले नहीं सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे टू डालते हैं, तो यहाँ भी क्या डालना पड़ेगा टू, बाईस दुनिया आ जाएगा आपका चौवालीस। अब आप इसको घटा दें तो आपको मिलेगा आठ में से चार जाएगा चार, पाँच में से चार जाएगा बचेगा एक। आगे वाला नंबर नीचे नोट कर लें, चौदह सौ छिहत्तर हो गया ये। अब आप इसका लास्ट अंक को ऐड करेंगे और लेफ्ट हैंड की ओर थोड़ा सरका के लिखेंगे तो बाईस में जब दो जुड़ेगा तो ये क्या हो जाएगा चौबीस। फिर आपको एक यहाँ पे खाली जगह है, जो नंबर आप यहाँ पे डालेंगे वही नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा, और इस तरीके से कि वो चौदह सौ छिहत्तर या उससे कम आए। फिर वही यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं। देखिए इकाई प्लेस पे यहाँ पे छः है तो छः किस में किसमें आ जाता है, या तो चार में आ जाता है या फिर छः में आ जाता है। तो पहले यहाँ चार के लिए चेक करके देखते हैं। हम क्या करते हैं, यहाँ पे लेते हैं दो सौ चौवालीस, चार डालते हैं तो उसको चार से गुना करना पड़ेगा, चार चौके सोलह के छः हाथ में रहा एक, चार चौके सोलह एक सत्रह के सात हाथ में रहा एक, चार दूनी आठ और एक नौ। देखिए बहुत पीछे हैं, तो चलिए अब दो सौ छियालीस से ट्राई करते हैं। दो सौ छियालीस को मैंने छः से मल्टीप्लाई कर दिया, छः जगह छत्तीस के छः हाथ में रहा तीन, छः चौके चौबीस, तीन सत्ताईस के सात हाथ में रहा दो, छः दूनी बारह, बारह और दो चौदह, चौदह सौ छिहत्तर आ गया है। मतलब डेफिनेटली यहाँ क्या आने वाला है, सिक्स आने वाला है, और यहाँ भी क्या आने वाला है, सिक्स आने वाला है। तब मेरा आंसर जाके चौदह सौ छिहत्तर होगा और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। जब आप दो सौ छियालीस है, लास्ट डिजिट इसका सिक्स है तो इसमें सिक्स आप ऐड कर दें तो यहाँ क्या आपको मिल जाएगा दो सौ बावन। तो आप लिख सकते हैं कि under root one thousand four hundred seventy six, sorry under root, under root पंद्रह आठ सौ छिहत्तर का जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, एक सौ छब्बीस आएगा, ठीक है। और ये देखिए एक सौ छब्बीस का जस्ट डबल यहाँ टू फिफ्टी टू आया है। तो ये था मेथड टू। चलिए अब बिना देरी के हम लोग बढ़ते हैं अपने शॉर्टकट ट्रिक पे, जिसको यूज़ करके आप एक मिनट के अंदर किसी का भी square root निकाल सकते हैं। मेथड थ्री के लिए फ्रेंड्स आपको स्क्वायर का टेबल याद होना इंपॉर्टेंट है। जब तक ये टेबल आपको याद नहीं होगा आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसको याद करने की कोशिश करें, फिर कॉन्सेप्ट समझें। तो देखिए मेथड थ्री, मेथड थ्री में मैंने वही क्वेश्चन ले, ले लिया है जो मैंने अभी जस्ट सॉल्व किया है। मेथड थ्री क्या कहता है कि सबसे पहले आपको लेफ्ट राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, यानी इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, ऐसे हम लोग इंडियन और International System में गिनते हैं। तो सबसे पहले आपको इधर से इधर दो डिजिट का ये ग्रुप कर लेना है, फिर जो बचेगा उसका अलग ग्रुप बनेगा। जैसे मैंने सिक्स और थ्री का थर्टी सिक्स दो डिजिट का ग्रुप कर लिया, अब बाकी कौन बच गया, थर्टी वन बच गया, तो उसको अलग छोड़ देते हैं। सबसे पहले देखिए सिक्स, सिक्स किस में किस में आ सकता है, ये देखिए वन फोर, इसका लास्ट डिजिट देखें वन फोर नाइन, यहाँ आ रहा है six five six nine four one और ज़ीरो। सिर्फ आपको इसी से सॉल्व हो जाएगा थोड़ा हेल्प से, हेल्प लेने से। तो देखिए सिक्स किस में आ रहा है, फोर में आ रहा है और सिक्स में आ रहा है, यानी इसका जो यूनिट डिजिट होने वाला है या तो फोर होने वाला है या तो फिर सिक्स होने वाला है, ठीक है, ये डिसाइड हो गया। अब आप इधर वाला नंबर देख लें थर्टी वन, देखें कि थर्टी वन जो है वो किसके स्क्वायर के टेबल में थर्टी वन या उससे कम तक हम पहुंच सकते हैं। तो ट्वेंटी फाइव है, थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स पर जाना नहीं है क्योंकि ये थर्टी वन है, तो हम क्या लेंगे ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव का किसका स्क्वायर होता है, फाइव के स्क्वायर का आंसर होता है ट्वेंटी फाइव, तो हम यहाँ क्या लिख देंगे फाइव। तो अब देखिए या तो इसका आंसर होगा फिफ्टी फोर या फिर इसका आंसर होगा fifty six, five four fifty four, five six fifty six. अभी कन्फ्यूज़न है, अब ये कन्फ्यूज़न को कैसे दूर किया जाए, तो हम क्या करने वाले हैं, इस फाइव को इससे जस्ट एक बड़ा नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव था तो उसको किससे मल्टीप्लाई किया, सिक्स से, तो फाइव इंटू सिक्स क्या मिल गया मेरे को, थर्टी मिल गया। क्या मिल गया, थर्टी मिल गया। अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि हम थर्टी वन से आगे निकल गए या उसके पीछे रह गए। तो थर्टी जो है वो थर्टी वन से पीछे है, पीछे की ओर है, आगे नहीं है। जब पीछे रहेंगे तो हमको आगे बढ़ना पड़ेगा अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए। तो देखिए आगे बढ़ने का मतलब है कि हम बड़ा ले नंबर लेंगे, मतलब सिक्स को लेना पड़ेगा, फोर को हम नहीं लेंगे। फिर से सुने, सबसे पहले क्या करना है, आपको थर्टी सिक्स का दो नंबर का ग्रुपिंग कर लेना है, तो मैंने थर्टी सिक्स का ग्रुपिंग कर लिया। फिर आपको दिखा थर्टी वन, इस थर्टी सिक्स के लास्ट डिजिट से मैंने डिसाइड किया कि लास्ट डिजिट सिक्स किस में आता है, या तो फोर में आता है या फिर सिक्स में आता है, तो मैंने लिख लिया फोर और सिक्स। फिर मैंने देखा कि ये थर्टी वन है, थर्टी वन जो है स्क्वायर के टेबल से वो फाइव के स्क्वायर में दिखा कि ये थर्टी वन से कम पे हम पहुंच सकते, तो मैंने यहाँ पे फिक्स कर दिया फाइव। अब मेरा आंसर या तो फिफ्टी फोर होगा या तो फिफ्टी सिक्स होगा, कन्फ्यूज़न है, मैंने दोनों ऑप्शन लिख लिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो नंबर था ना उससे एक जस्ट बड़ा नंबर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो फाइव को मैंने बड़े से मल्टीप्लाई किया तो ये सिक्स से मल्टीप्लाई हो गया, क्या हो गया थर्टी। अभी भी हम थर्टी वन तक नहीं पहुंच पाए, हम पीछे हैं, तो हमको कहाँ बढ़ना पड़ेगा अपनी मंजिल पे जाने के लिए, आगे जाना पड़ेगा, यानी थर्टी से थर्टी वन की तरफ जाना पड़ेगा। आगे बढ़ने के लिए हम बड़े नंबर का यूज़ करेंगे, यानी इसका आंसर फिफ्टी फोर नहीं होगा, फिफ्टी सिक्स होगा। आपने पीछे भी देखा कि मैंने three thousand one hundred thirty six का आंसर क्या निकाला था, फिफ्टी सिक्स, और ये शॉर्टकट से भी क्या आया, फिफ्टी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं three thousand nine hundred sixty nine के लिए। सबसे पहले आप इसका दो नंबर का ग्रुप कर लें, फिर जो नंबर बच रहा है उसको लिख लें। अब देखें नाइन जो है यूनिट डिजिट वो किस में किसमें आ सकता है, तो नाइन या तो थ्री में आ सकता है या फिर सेवन में आ सकता है, तो इसका भी कुछ इस तरीके से बन गया थ्री और सेवन। अब आप देखें थर्टी नाइन, थर्टी नाइन किसके स्क्वायर के टेबल से पहले आ सकता है, देखिए ये फोर्टी नाइन है या थर्टी सिक्स है, तो सिक्स ले सकते हैं हम, ये यहाँ फिक्स हो गया सिक्स।
अब या तो आंसर हो सकता है सिक्सटी थ्री या तो आंसर हो सकता है सिक्सटी सेवन। अब कन्फ्यूज़न कैसे दूर करेंगे, हम सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे उससे एक बड़े नंबर से, तो सिक्स सेवन ज़ा कितना हो जाता है, सिक्स सेवन ज़ा होता है फोर्टी टू। हमको पहुंचना था थर्टी नाइन पे, लेकिन हम कहाँ पहुंच गए, फोर्टी टू पे। थर्टी नाइन पे पहुंचना था, हम इसके आगे पहुंच चुके हैं, फोर्टी टू पे पहुंच चुके हैं नंबर लाइन से। तो हमको कहाँ हटना होगा, अपनी मंजिल पे आने के लिए पीछे की ओर आना पड़ेगा। पीछे जब आना पड़ता है तो हम छोटा वाला नंबर लेते हैं, बड़ा वाला नंबर नहीं लेते हैं, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी थ्री। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन जो मैंने सॉल्व किया था three thousand nine hundred sixty nine का आंसर क्या आया था, सिक्सटी थ्री, और शॉर्टकट ट्रिक से भी आंसर क्या आया, सिक्सटी थ्री। तो आइए देखते हैं इससे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस को। देखिए मैंने कुछ क्वेश्चंस लिख के रखे हैं। देखिए सबसे पहले इसको मैंने ग्रुपिंग कर लिया, ये नाइन्टी सिक्स एक ग्रुप में आ गया और ये फोर्टी किस में आ गया, एक अलग ग्रुप में आ गया। सिक्स, सिक्स किसमें आता है लास्ट में, या तो फोर में आता है या फिर सिक्स में आता है। तो मैंने कुछ इस तरीके का बना लिया, फोर और सिक्स। अब ये फोर्टी देखिए, फोर्टी, फोर्टी से कम सिक्स में मिल रहा है तो मैंने यहाँ पे लिख दिया सिक्स, ठीक है। अब या तो आंसर होगा सिक्सटी फोर या तो आंसर होगा सिक्सटी सिक्स। कन्फ्यूजन कैसे दूर करेंगे, इस सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से, सिक्स सेवन से कितना आ जाएगा, फोर्टी टू आ जाएगा। पहुंचना था फोर्टी पे, पहुंच गए फोर्टी टू पे, यानी आगे पहुंच गए। मंजिल पे पहुंचने के लिए पीछे हटना पड़ेगा, पीछे हटेंगे मतलब छोटा वाला नंबर लेंगे, यानी आंसर आपका क्या होगा, सिक्सटी फोर, सिक्सटी सिक्स नहीं होगा। Three thousand nine hundred sixty nine, वही दो का ग्रुप कीजिए, इधर रखिए, ठीक है। अच्छा ये तो अभी जस्ट मैंने सॉल्व किया था, इसका आंसर हो जाएगा सिक्सटी थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी मैंने सॉल्व कर लिया है, इसका आंसर क्या आएगा, फिफ्टी सिक्स। तो इस पर आप चेक भी कर सकते हैं अपने ट्रिक से। अब देखिए ट्वेंटी वन, ये जो वन है, ठीक है, क्या है वन, इसका पहले आप ग्रुपिंग कर लें और इसको अलग बना लें। वन किसमें आ सकता है, या तो वन में आ सकता है या फिर नाइन में आ सकता है। तो इसमें भी कुछ इस तरीके का फॉर्मेट मिल गया, ऐसा मिल गया। अब सेवेंटी नाइन देखें, एट्टी वन तक तो पहुंचना है नहीं, मतलब हमको क्या लेना पड़ेगा, एट लेना पड़ेगा। मैंने यहाँ लिख दिया एट। अब या तो आंसर होगा एट्टी वन या तो आंसर होगा एट्टी नाइन। एट को आप एक बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी एट नाइन से कितना आ जाएगा, सेवेंटी टू। सेवेंटी टू पहुंचना था सेवेंटी नाइन पे, लेकिन हमें सेवेंटी टू पे अभी भी पीछे हैं, तो कहाँ बढ़ना पड़ेगा, आगे। आगे बढ़ने के लिए हम बड़े वाले नंबर का यूज़ करते हैं, यानी आंसर एट्टी नाइन होगा, एट्टी वन नहीं होगा। इसका आंसर सॉल्व करते हैं, eight thousand six hundred forty nine, grouping कर लीजिए, एट्टी सिक्स बना लीजिए। नाइन, नाइन किस में किसमें आता है, सेवन में आता है और थ्री में आता है, तो मैंने थ्री ले लिया और सेवन ले लिया। एट्टी सिक्स, देखिए एट्टी सिक्स के कम का स्क्वायर क्या दिख रहा है, नाइन का दिख रहा है, तो यहाँ लिख दिया मैंने नाइन। अब नाइन को एक बड़े नंबर से करेंगे, नाइन टेन ज़ा नाइन्टी होता है। पहुंचना था हमको एट्टी सिक्स पे, लेकिन हम कहाँ पहुंच चुके हैं, नाइन्टी पे, आगे बढ़ चुके हैं। आगे बढ़ना है तो पीछे हटना पड़ेगा मंजिल पे पहुंचने के लिए, मतलब नाइन्टी थ्री लेना पड़ेगा, तो इसका आंसर आ जाएगा नाइन्टी थ्री।
ठीक है, यहाँ देखते हैं six two four one, grouping कर लिया, ये बना लिया। वन, वन किस में आता है, देखिए वन या तो वन में आता है या फिर नाइन में आता है, कुछ इस तरीके का फॉर्मेट मिल गया। सिक्सटी टू, सिक्सटी टू या उससे कम सेवन के स्क्वायर में मिल रहा है, मैंने सेवन लिख लिया यहाँ। सेवन को उससे एक बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सेवन एट ज़ा क्या आएगा फिफ्टी सिक्स। अभी भी देखिए पहुँचना था सिक्सटी टू पे, आप हैं फिफ्टी सिक्स पे, और आगे जाना पड़ेगा, आगे जाने के लिए बड़े नंबर का यूज़ करना पड़ेगा, तो आप आंसर क्या होगा इसका सेवेंटी नाइन। ठीक है, उम्मीद है आपको ट्रिक अभी तक समझ में आ रहा होगा। कुछ और क्वेश्चंस को देखते हैं, तो चलिए देखिए इसका ग्रुप ये हो गया, ये सिक्सटी बन गया। ठीक है, फोर किस में आता है, फोर या तो टू में आता है या फिर फोर एट में आता है, तो ये या तो टू हो गया या फिर एट हो गया। अब सिक्सटी, सिक्सटी का जो स्क्वायर है, देखिए ये सिक्सटी फोर है, ये लेंगे नहीं, सिक्सटी से कम कौन दिख रहा है फोर्टी नाइन, इसका क्या होता है सेवन होता है। सेवन को किससे गुना करना पड़ेगा, एक उससे बड़े वाले नंबर से, तो आंसर आएगा फिफ्टी सिक्स। पहुंचना था सिक्सटी पे, हम हैं फिफ्टी सिक्स पे, पीछे हैं, आगे बढ़ना पड़ेगा, आगे बढ़ने के लिए बड़ा नंबर यूज़ करना पड़ता है, यानी आपका आंसर होगा seventy eight. Under root sixty eighty four का आंसर हो जाएगा सेवेंटी एट। यहाँ देखिए वन, वन है तो ये तो या तो ये वन होगा या तो ये नाइन होगा। अब है फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन देखिए, फोर्टी सेवन फोर्टी नाइन से छोटा है, हाँ या ना, तो सेवन तो ले नहीं सकते, हमको लेना पड़ेगा सिक्स, ये ले लिया यहाँ सिक्स। सिक्स को एक उससे बड़ा नंबर से मल्टीप्लाई किया, क्या आएगा फोर्टी टू। पहुँचना था फोर्टी सेवन पे, है फोर्टी टू पे, आगे बढ़ना पड़ेगा, नाइन ले लीजिए, आंसर हो गया सिक्सटी नाइन। ठीक है, आगे देखिए इसका ग्रुपिंग कर लिया, इसका ग्रुप बना लिया। सिक्स है, सिक्स किस में आता है भाई, तो सिक्स तो आता है फोर में आता है और सिक्स में आता है, है ना। अब ट्वेंटी नाइन है, ट्वेंटी नाइन किसके स्क्वायर में आएगा, देखिए ट्वेंटी नाइन से कम होता है ट्वेंटी फाइव, ये फाइव आ रहा है तो यहाँ ले लिया फाइव, फाइव से एक जस्ट बड़ा नंबर होता है सिक्स, फाइव सिक्स से कितना होता है थर्टी। पहुँचना था ट्वेंटी नाइन पे, लेकिन कहाँ पहुँच चुके हैं थर्टी पे, आगे पहुँच चुके हैं, आगे पहुँचना पहुँच चुके हैं तो हम पीछे हटेंगे, पीछे हटेंगे नहीं छोटा वाला नंबर लेंगे, यानी इसका आंसर होगा फिफ्टी फोर। ठीक है, कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं, आपके और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। चौबीस सौ एक, एक किस में आता है, एक आता है या तो वन में या फिर नाइन में, कुछ इस तरीके का फॉर्मेट मिला वन और नाइन। अब बच रहा है चौबीस, चौबीस, चौबीस किसके स्क्वायर से कम में है, तो फोर के स्क्वायर में, यहाँ आपने लिख लिया फोर। ठीक है, फोर को एक जस्ट बड़ा नंबर से मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया ट्वेंटी। पहुंचना था ट्वेंटी फोर पे, लेकिन आप कहाँ पहुँचे ट्वेंटी पे, पीछे हैं अभी, आगे जाना पड़ेगा, आगे जाने के लिए बड़ा वाला नंबर, यानी इसका आंसर क्या होगा फोर्टी नाइन। नेक्स्ट अट्ठारह हज़ार चार सौ छियानवे, सबसे पहले आप दो नंबर का ग्रुप कर लेंगे, कर लिया। अब क्या दिख रहा है आपको वन हंड्रेड एट्टी फोर दिख रहा है। ठीक है, तो नाइन्टी सिक्स, सिक्स किस में आता है लास्ट में, या तो फोर में आता है या फिर सिक्स में आता है। ठीक है, तो आप कुछ इस तरीके का मिल गया फोर और सिक्स। अब वन हंड्रेड एट्टी फोर, अब देखिए वन हंड्रेड एट्टी फोर किसके स्क्वायर से कम है, ये वन सिक्सटी नाइन है, वन नाइन्टी सिक्स है, वन नाइन्टी सिक्स से छोटा है वन एट्टी फोर, मतलब फोर्टीन तो ले नहीं सकते हैं, तो क्या लेना पड़ेगा थर्टीन, तो मैंने यहाँ ले लिया थर्टीन। अब कन्फ्यूज़न है, या तो वन हंड्रेड थर्टी फोर होगा आंसर या फिर वन हंड्रेड थर्टी सिक्स होगा आंसर। तो वही टेक्निक, तेरह को आप चौदह से गुना कर दें, जब आप गुना करेंगे तेरह को चौदह से तो आपको आंसर मिलेगा एक सौ बिरासी।
एक सौ बेरासी पहुँचना था एक सौ चौरासी पे, आप हैं एक सौ बेरासी पे, मतलब आप पीछे हैं, पीछे हैं तो आप कहाँ जाएंगे, आगे की ओर। आगे की ओर जाने के लिए बड़ा वाला नंबर यूज़ करना पड़ता है, यानी आपका आंसर आएगा one hundred thirty six. Next सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, ग्रुपिंग कर लिया दो नंबर का, फिर आपको क्या दिख रहा है, वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री दिख रहा है। फोर किस में आता है, या तो टू में आता है या फिर एट में आता है, या तो टू में फोर आता है या फिर एट में एट फोर आता है। आ गया। अब वन सिक्सटी थ्री स्क्वायर के टेबल से देखिए वन सिक्सटी थ्री से कम कौन दिख रहा है, वन फोर्टी फोर दिख रहा है, यानी ट्वेल्व। यहाँ क्या लेंगे, ट्वेल्व, ठीक है। अब देखिए ट्वेल्व है तो इसको एक बड़े वाले नंबर से गुना कीजिए। जब आप बारह को तेरह से गुना करेंगे तो आंसर मिलेगा वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। पहुँचना था वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री पे, आप हैं वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स पे, आपको आगे बढ़ना है। आगे बढ़ने के लिए बड़े नंबर का यूज़ करना है, छोटे नंबर का यूज़ नहीं करना है, यानी आपका आंसर हो जाएगा वन टू एट, आंसर आएगा आपका one hundred twenty eight. Next question चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस, इसका ग्रुप मैंने कर लिया, फिर आपको क्या दिख रहा है, वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स दिख रहा है। फोर्टी वन, वन किस में आता है, या तो वन वन में आता है या फिर नाइन में आता है, ठीक है। अब वन फोर्टी सिक्स या उससे कम देखिए स्क्वायर के टेबल में कहाँ आ रहा है, ये one forty four, one forty six से कम है, यानी हम ट्वेल्व ले सकते हैं, तो मैंने यहाँ लिख दिया ट्वेल्व। अब चेक करना है कि एक सौ इक्कीस होगा आंसर या एक सौ उनतीस होगा आंसर, तो बारह को तेरह से गुना कर दीजिए। यहाँ देख चुके हैं बारह को तेरह गुना करते हैं तो क्या आता है, एक सौ छप्पन आता है। क्या आता है, एक सौ छप्पन। पहुँचना था एक सौ छियालीस पे, आप पहुँच चुके हैं एक सौ छप्पन पे, यानी आप आगे बढ़ चुके हैं। आगे बढ़ चुके हैं तो आपको पीछे हटना होगा, पीछे हटने के लिए छोटा नंबर लेना पड़ेगा, यानी इसका फाइनल आंसर आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आया होगा। तो आपके प्रैक्टिस के लिए मैंने यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात क्वेश्चन लिखे हैं, आप इसको सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुँचें आप तक। तब तक के लिए बाय बाय।